दोस्तों यहां पर जैसा कि देख पारें मेरे नंबर पर 5G एक्टिवेट हो गए और अच्छे से चलने लगी जैसा कि आप लाइब देख पारें तो दोस्तों फाइल इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यह टेल के नंबर पर हम 5G सर्विस कैसे एक्टिवेट करें क्यो को फॉलो करते हुए तो एक्टिवेशन का पूरा प्रक्रिया सिखाऊंगा चैसे साथ इस्टेफ होंगे जो पूरा पच्छे से देख लिजेगा उसके बाद यह टेल की 5G जो अल्लिम्टेट फ्री डेटा मिल लाइए और आपको बताना चाहूंगा कंपनियों का कहना है न तो हम लोग लेते रहें क्या करना हम लोगों को लाव से ही मतलब है तो आई इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और पूरा प्रोसेस आपको लाइब स्क्रीन पर चलके सिखाते हैं तो हैलो एंडिलकम दोस्तों आप देख रहे हैं Android जिंक्सन यूटूब चैनल और मैं न फोन में 100 परसेंट चलने लगेगी इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मुबाइल फोन में 240 रुप्या का कम से कम रिचार्ज करना होगा और यदि पहले से कोई बात नहीं है या तो फिर इससे उपर का भी रिचार्ज हो सकता इससे कम का नहीं चलेगा और आप आपके पास एक स्मार्ट 5G मुबाइल होना चाहिए यदि इतना फॉलो करते हैं तो फिर आपको अपने मुबाइल फोन के सेटिंग में आ जाना है मुबाइल फोन के सेटिंग में आने के बाद बहुत सारा ओप्सन दिखता है यहीं पर एक ओप्सन होगा मुबाइल का इसको चालू कर दिजेगा और इसको चालू कर दिजेगा और यहीं पर एक ओप्सन होगा नीचे के तरफ आएंगे तो इसको चालू कर दिजेगा यदि है तो चालू कली जगा नहीं है तो कोई बात ही नहीं है अब इतना कर लेने के बाद आपको बैक आना है और मुबाइल फॉन के Google Play Store में जाना है यहाँ पर आपको लिखना है यह टेल थैंक्स जैसे यह टेल थैंक्स लिखके आप सर्च करेंगे पहले नमबर पर एक एप दिखाई देगे इसी एप को आपको ड़ाउंलोड करलेना और ड़ाउंलोड करने के बाद ओपेन करना है पहली बार ओपेन करेंगे तो आप से आपका mowall number पूछेगा mowall number आप भर देगा mowall number भर देने के बाद उस पर QTP आएगे OTP डाल दिजेगा और OTP डालने के बाद आप इस app में login हो जाएंगे app में login हो जाने के बाद कुछ ऐसा option आपको देखने को मिलेगा ठीक है अब आपको क्या करना होगा आए बताते हैं यहाँ पर आपको नीचे आना है और shortcut के नाम से आपको फीचर बना है लेकिन कुछ इनके स्पेसिफिकेशन दिए गया है जिनको आपको पढ़ना बहुत जरूरी है जैसे कि number one इस ओफर इंटर्डूज आओर कस्टूमर और फार हाइए एक्स्पिरियंस 5G डेटा यह अपने ग्रहागों को ना 5G स्पीड का डेटा मतलब एक्स्पिरियंस करने के लिए साजा कर रहे है नमबर सेकेंड अनलिम्टेट 5G डेटा इस ओभर देन एब ब्यूर प्लान लिमिट मतलब आपके जब प्लान में जैसे रोज जो डेट जीवी दो जीवी डेटा मिलता है न जब वो खतम हो जागा तब 5G डेटा काम करना सुरू करेगा नमबर 3 अनलिम्टेट 5G डेटा के लिए ब्यूर निभी यूज इन 5G नेटवर्क एरिया अनलिम्टेट 5G डेटा किवल 5G नेटवर्क एरिया में ही चलेगा तो कैसे आप पता करेंगे कि आपके एरिया में 5G है की नहीं है इसका जुगाड अभी मैं आपको बताऊंगा आगे है इस ओफर इसे बाइलेबल फार आल पोस्ट पेट कस्टूमरों के लिए भी उपलब्द है इतना पढ़ लेने के बाद क्लेम नाउ का नीचे बटन है इसको दबा देजिए मैंने अल्रेटी दबा देए इसलिए नहीं दबा रहा हूँ यह आखरी स्टेफ होगा इसको दबा देजेगा और बस एक्टिवेट हो जाएगा यहाँ से बैक आईएगा और मैं आपको दिखाना चाहूँगा मैं अपने इस दिम पर क्लिक करता हूँ नीचे आता हूँ आप देख पारे मेरी 5G डेटा अक्टिवेटेड है 5G मेरी चल लई है ठीक है एक बात आपको बता देना चाहूँगा दोस्तों मैं आसे जूम भी थोड़ा से करना चाहूँगा देखें मैं 5G का लाप बहुत अच्छे से ले पा रहा हूँ जैसा कि आप लाइब देख पा रहे होंगे एक बात आपको बताना चाहूँगा दोस्तों एरटेल के दरफ से कुछ टर्मेंड कंडिशन लगाया गया है जैसे कि आपको पहले पर मंथ अल्लिम्टेट 5G डेटा दिया जाता था लेकिन अब 300 GB का लिमिट लगा दिया गया है एक महीने के लिए नंबर टू कंडिशन है आता है कि आपको जब आप में एक्टिवेट हो जाना तो किसी को होटी स्पार्ट मर्ज दिजेगा नई तो आपकी सर्विस बंद कर दे जाएगी नंबर थ्री कंडिशन है कि हर महीने जब जब आप नया नया रिचार्ज करवाएंगे तब तो एटल थैंक्स एप में आ करके क्लेम करना होगा जैसे मैंने भी क्लेम करना सिखाया है हर रिचार्ज कराने के बाद क्लेम करना तभी ओफर मिलेगा अब रही बात कि आपके एरिया में 5G नेटवर्क है की नहीं है तो इसके लिए आप X98 and E198 पे कॉल करिए या तिलके कस्टूमर के र को और आप अपने एरिया का पिन कोड बता देजिए वह बता देंगे का आपके एरिया में 5G नेटवर्क है की नहीं है मैंने पूरा प्रोसेजर बता है वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करेगा चैनल को सब्स्क्राइब करेगा दोस्तों बैबै